राधे राधे बंधुओं, बहुत स्वागत है आपका न्यूज नेशन के digital platform news nation Stuti पर। बंधुओं, इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्रहों के सेनापति धरती पुत्र मंगल के rashi parivartan की। इसके साथ ही उनके शनि के साथ बन रहे षडाष्टक योग के बारे में। मंगल का ये rashi parivartan बहुत गंभीर परिणाम लेकर आने वाला है। इसका प्रभाव न सिर्फ बारह राशि के जातकों पर पड़ेगा, बल्कि ये प्रभाव देश दुनिया पर देखने को मिलेगा। मंगल का ये rashi parivartan बहुत अशुभ प्रभाव दिखा सकता है। इन सभी बातों की चर्चा करेंगे, साथ ही बताएंगे कि ये किन राशि के जातकों के लिए अशुभ परिणाम ला सकते हैं और किन उपायों के जरिए इनके अशुभ प्रभावों से बचा जा सकता है। इसलिए इस वीडियो में आप आखिर तक हमारे साथ बने रहिए। बंधुओं, मैं हूं हरि गोपाल शर्मा। 20 अक्टूबर को मंगल चंद्रदेव की राशि कर्क में प्रवेश करेगा। कर्क मंगल की नीच राशि है। इस राशि में ये 6 दिसंबर तक गोचर करेगा। लगभग चौरानवे दिन का ये समय होगा। इस दौरान मंगल और शनि एक दूसरे से छठे और आठवें भाव में होकर के षडाष्टक योग भी बनाएंगे। मंगल का rashi parivartan और शनि के साथ बन रहा षडाष्टक योग ये देश दुनिया पर अपना असर दिखाई देगा। इस योग की वजह से प्राकृतिक आपदाएं आ सकती हैं, धन धन की हानि हो सकती है, राजनीति में कोई बड़ा उठा पटक देखने को स्थिति मिल सकती है। दुनिया में इस समय युद्ध के हालात चल रहे हैं, ये हालात और भी बदतर हो सकते हैं। यानी कि मंगल का कर्क राशि में गोचर और शनि के साथ षडाष्टक योग ये बहुत गंभीर परिणाम आने वाले समय में ला सकते हैं। बंधुओं, ज्योतिष शास्त्र में मंगल का बड़ा प्रमुख स्थान है। मंगल ग्रहों के सेनापति कहे जाते हैं, रक्त तप्त ग्रह हैं, धरती पुत्र कहे जाते हैं। मंगल जिस व्यक्ति की कुंडली में उत्तम फलदायी होते हैं वो व्यक्ति बहुत प्रभावशाली व्यक्तित्व रखता है। उसके अंदर निडरता अलग ही दिखाई देती है, यानी वो किसी भी परिस्थिति में डरता नहीं है। मंगल जिनका अच्छा होता है, ऐसे लोग सेना में, पुलिस में बहुत उच्च पदों पर स्थान प्राप्त करते हैं। मंगल उत्तम है तो व्यक्ति के जीवन में धन की कभी कमी नहीं रहती, मंगल यदि उत्तम है तो नौकरी और व्यापार में बहुत उम्मीद से अधिक सफलता प्राप्त होती है। मंगल यदि उत्तम है तो जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होते हैं। वहीं यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में मंगल अशुभ फलदायी हो तो उस व्यक्ति को जीवन में अनेक तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। बंधुओं, यही वजह है मंगल जब भी rashi parivartan करता है तो ज्योतिष शास्त्र में इसका प्रमुख रूप से अध्ययन किया जाता है। और इस बार 20 अक्टूबर से मंगल कर्क राशि में गोचर करने जा रहे हैं। वो 6 दिसंबर तक इसी राशि में गोचर करेंगे। शनि के साथ षडाष्टक योग बनाएंगे। इसका प्रभाव सभी राशि के जातकों पर पड़ेगा। आइए सबसे पहले उन राशियों की बात करते हैं जिनके लिए ये गोचर अशुभ साबित हो सकता है। इन राशि के जातकों को बेहद संभल करके अब आगे बढ़ना होगा। बंधुओं, राशि चक्र की पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के जातकों के लिए मंगल का कर्क राशि में गोचर अशुभ फलदायी हो सकता है। परिवार में वाद विवाद की स्थिति से बचें। नौकरी में काम की अधिकता और भागदौड़ रहेगी। व्यापार में धन हानि हो सकती है। खर्चों के बढ़ने से आर्थिक स्थिति आपकी गड़बड़ा सकती है और स्वास्थ्य का विशेष रूप से आप ध्यान रखें। वृषभ राशि के जातकों के लिए मंगल का कर्क राशि में गोचर अशुभ फलदायी हो सकता है। रोजगार की समस्या आ सकती है। नौकरी में गलती से बचें वरना नौकरी जा सकती है। व्यापार में पैसे का लेन देन बहुत सोच समझकर करें। जीवन साथी के साथ आपका कोई विवाद हो सकता है। आप वाहन चलाते हैं तो वाहन बहुत सावधानी से चलाएं। कर्क राशि के जातकों के लिए मंगल का कर्क राशि में गोचर अशुभ फलदायी हो सकता है। आर्थिक समस्याएं सामने आ सकती हैं। परिवार में कलह से मन प्रसन्न परेशान रहेगा। कार्य क्षेत्र पर विरोधियों से सावधान रहें। व्यापार में नए काम की शुरुआत फिलहाल न करें और कामों में रुकावट आ सकती है। सिंह राशि के जातकों के लिए मंगल का कर्क राशि में गोचर अशुभ फलदायी हो सकता है। नौकरी में तनाव की स्थिति बन सकती है। व्यापार में साझेदारी से विवाद हो सकता है। जीवन साथी के साथ वैचारिक मतभेद रहेंगे। चलते हुए कामों में रुकावट आ सकती है। खर्चों पर नियंत्रण रखें वरना कर्ज लेने की स्थिति पड़ सकती है, स्थिति बन सकती है। धनु राशि के जातकों के लिए मंगल का कर्क राशि में गोचर अशुभ फलदायी हो सकता है।
आय सही होगी लेकिन खर्चे भी बने रहेंगे। नौकरी में परिवर्तन बहुत सोच समझकर करें। व्यापार में नए निवेश में पैसा न लगाएं। किसी को पैसा उधार देने से बचें और स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आपके सामने आ सकती हैं। राशि चक्र की अंतिम राशि है मीन राशि। मीन राशि के जातकों के लिए भी मंगल का कर्क राशि में गोचर अशुभ फलदायी हो सकता है। शेयर बाजार में जल्दबाजी में निवेश न करें। व्यापार में नई साझेदारी से बचें। संतान से वैचारिक मतभेद हो सकते हैं। नौकरी में अधिकारियों से विवाद हो सकता है और आंखों से संबंधित परेशानियां आपको हो सकती हैं। बंधुओं, ये वो राशियां हैं जिनको 20 अक्टूबर से लेकर 6 दिसंबर तक अब बहुत सोच समझ करके आगे बढ़ना होगा। मंगल आपके लिए अमंगलकारी हो सकता है। इसके बेहद अशुभ परिणाम आपको देखने को मिल सकते हैं। इसलिए आप किसी से भी वाद विवाद की स्थिति से बचें, घर में कलेश करने से बचें, नौकरी पर अपने काम को स्वयं देखें, किसी पर भरोसा ना करें, नौकरी में अधिकारियों के साथ विवाद से बचें। नौकरी में आप गलती करेंगे तो आपकी नौकरी भी जा सकती है। इस दौरान आप कोई भी नौकरी में परिवर्तन बहुत सोच समझ करके करें। इसी तरह व्यापारी वर्ग जो इन राशि के जातक हैं वो बहुत सोच समझ करके आगे बढ़ेंगे। पैसे का लेन देन बहुत सोच समझ कर करें। किसी को भी पैसा उधार ना दें वरना फंस जाएगा। कोई भी नया निवेश करने से बचें, कोई नई साझेदारी करने से बचें। आपके टैक्स आप समय पर जमा करें वरना कोई कोर्ट केस भी आपका बन सकता है। वाहन सावधानी से चलाएं। इन सभी बातों का ध्यान रखते हुए इन राशि के जातक अब आगे बढ़ेंगे। लेकिन मंगल का कर्क राशि में गोचर मिथुन, तुला और वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बेहद शुभ परिणाम लाएगा। इस दौरान इनके लिए लिए गए निर्णय सही साबित होंगे। इनको नौकरी और व्यापार में उम्मीद से अधिक सफलता मिलेगी। यदि कहीं पैसा फंसा हुआ था तो प्रयास से वो वापस मिल जाएगा। धन से जुड़ी समस्याएं दूर होंगी। आपके जीवन साथी के साथ संबंध मधुर होंगे। घर में कोई विवाद की स्थिति चल रही थी तो अब वो ठीक हो जाएगी। तो इन तीन राशि के जातकों के लिए मंगल उत्तम फलदायी होंगे। लेकिन सभी राशि के जातक कुछ सरल उपाय करके मंगल के इस गोचर का उत्तम लाभ प्राप्त कर सकते हैं। जिनके लिए अशुभ है उनको तो विशेष रूप से करना ही है, लेकिन मिथुन, तुला और वृश्चिक इन राशि के लिए अच्छा है तो और अच्छे परिणाम प्राप्त करने के लिए सभी राशि के जातक इन उपायों को करें। आप भगवान हनुमान जी की उपासना करें। प्रतिदिन हनुमान चालीसा के सात पाठ कम से कम करें।
इसके साथ ही मंगलदेव और शनिदेव के मंत्रों का जप करें। आप गाय को गुड़ खिलाएं। इन सरल उपाय के जरिए आप मंगल के अशुभ प्रभावों से बच सकते हैं। बंधुओं, मंगल नीच राशि में प्रवेश कर रहे हैं। मंगल का गोचर ज्योतिषाचार्यों के मुताबिक बहुत अशुभ परिणाम देने वाला हो सकता है, इसलिए इन उपायों को करके आप मंगल के इस गोचर से बच सकते हैं। बंधुओं, ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें। ज्योतिष और धर्म से संबंधित कोई भी आपका सवाल है आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब अवश्य देंगे। आप न्यूज़ नेशन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।